Hello my friend, welcome to cryptonic one. बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में आपका। दोस्तों आज जो एनालिसिस करेंगे थोड़ा सा हम bitcoin का करेंगे, क्योंकि bitcoin के ऊपर पूरी मार्केट जो टिकी होती है और अगर बीटीसी अगर नीचे जाता है, बहुत सारे अल्ट कॉइन हैं जो ऑलरेडी ऊपर हैं, जिन्होंने अभी गेन भी नहीं किया, वो भी अल्ट कॉइन काफी डाउन जा सकते हैं। दोस्तों कंसर्निंग होना भी जरूरी है और एक गुड न्यूज भी आई हुई है, उसका भी आपको ऑलरेडी पता ही है कि ईटीएफ जो है बड़ी क्लोज है जो उसकी मंजूरी के ऊपर, और अगर उन्होंने यस बोल दिया, जैसे ही अप्रूव कर दिया, तो bitcoin में एक और रैली देखने को मिलेगी। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि ऑलरेडी काफी अच्छी रैली जो bitcoin ने दे दी है, और जो सेल the news वाली बात आती है और फ्यूचर में अगर न्यूज आती है तो bitcoin बढ़ेगा, क्योंकि एक ही न्यूज नहीं आएगी, मल्टीपल न्यूज आएगी ईटीएफ को लेके। लेकिन उससे पहले क्या हो सकता है, अगर जनवरी के आसपास जो इसने अप्रूव किया अगर ईटीएफ को एसईसी ने, तो उस टाइम अच्छी न्यूज आ सकती है। लेकिन इन दिनों के बीच में भी काफी जो कुछ भी जो बैड न्यूज भी नहीं आएगी तो bitcoin काफी नीचे भी जा सकता है, क्योंकि जब गुड न्यूज आती है वो ऑलरेडी आ चुकी है कि भाई एक ऐसा माहौल बन गया है, क्रिएट हो गया bitcoin का जो ईटीएफ मंजूर होने वाला है। तो दोस्तों तो अभी तो हमने अच्छा खासा गेन किया काफी सारी cryptocurrency के अंदर, लेकिन अब अगर बीटीसी को देखा जाए तो अगर हम बीटीसी को देखते हैं इसके लाइव चार्ट के अंदर, तो दोस्तों वन डे के टाइम फ्रेम के अंदर देखें और 15 मिनट का जो चार्ट देखें तो इस जो जोन के अंदर एक्युमुलेट कर रहा है, कभी ऊपर कभी नीचे। तो यहाँ पे इसने ऑल टाइम हाई बनाया, मतलब यहाँ पे हाई बना रहा है, फिर यहाँ पे हाई बनाया, फिर एक यहाँ पे हाई बनाया, तो यहाँ पे थोड़ा कम बनाया, यहाँ पे हाई बनाया, यहाँ पे फिर डाउन गया। अब यहाँ पे हाई बनाया लेकिन इतना नहीं बनाया जितना इसने यहाँ पे बनाया, तो हो सकता है ये ज्यादा जाए, और ये गया भी था उसके बाद ये नीचे आया, तो ये भी हो सकता है कि यहाँ से ये नीचे वापस चले जाए। उसका रीजन बताता हूं मैं आपको, एक और 5 मिनट का जो टाइम फ्रेम है उसके अंदर भी दिखाता हूं तो ज्यादा बेटर तरीके से बताऊंगा। देखो 5 मिनट के टाइम फ्रेम में इसने यहाँ पे थोड़ा अच्छा खासा हाई लगाया, उसके बाद इसने छोटा लगाया, और ये भी हो सकता है अगर हम यहाँ पे एक लाइन खींचे तो यहाँ से एक हो सकता है कि ये जो यहाँ तक एक लो बने, ठीक है, एक यहाँ से लो बनना एक स्टार्ट हो ये, क्योंकि इस लाइन से जो नीचे ऑलरेडी जा चुका है, और हो सकता है यहाँ से ये जो छोटा जो हाई बना है इसके बाद एक और लो बने और एकदम मार्केट यहाँ से नीचे जाना शुरू हो जाए। तो दोस्तों मैं ऐसे देख रहा हूं कि मार्केट इस तरह से ऐसे करके थोड़ा सा पंप लेके एकदम नीचे जा सकती है। तो कहने का मतलब ये जस्ट एन एक इशारा है कि जो बीटीसी है वो नीचे जा सकता है, ऐसा कोई पक्का नहीं होता, लेकिन बीटीसी यहाँ पे जो एक डाउन गया है तो यहाँ से थोड़ा सा ये आइडिया होता है कि यहाँ से डाउन जाने के बाद और एक जो इतना थोड़ा सा ज्यादा अप नहीं लगाया, ये वाला अगर जोन देखते हैं ये अप है, ये डाउन है, और एक ये तीसरा भी एक इसने जो ज्यादा अप नहीं लगाया, तो यहां से ये नीचे जाने के चांसेस हैं। और हो सकता है यहां से ये एक और अप लगाए यहाँ पे, और यहां से फिर दोबारा से यहाँ पे जाके ये एकदम डाउन आ जाए। और दोस्तों ये भी हो सकता है कि यहां से अगर जैसे बीटीसी है यहां से एकदम और यहां तक ऐसे ही एक्युमुलेट करे और यहां से एकदम ये जो डेंजर जोन से बाहर आके एकदम ऊपर चले जाए, तो थोड़ा सा वेट कर लो। और एक इसके साथ साथ एक चीज और बताना चाहूंगा दोस्तों, जो बीटीसी है अप एंड डाउन तो जाता रहता है, लेकिन अपने पास एक इमरजेंसी फंड जरूर होना चाहिए। कई लोग ज्यादा पूरा पैसा फंड लगा देते हैं और फंड लगाने के बाद ये भी होता है कि उनके पास और ज्यादा फंड लगाने के लिए पैसे नहीं होते, वो सोचते हैं बुल मार्केट जाएगी और बीटीसी यू टर्न मार लेता है और सारी मार्केट को एकदम रेड में लेके आ जाता है। तो कहीं ना कहीं 20% जो आपको फायदे का, अगर आपने $100 इस बुल मार्केट के अंदर अर्न कर लिए हैं तो 20 जो डॉलर है वो आपको साइड में रख देने चाहिए। वो किसके लिए रखने चाहिए? वो इमरजेंसी फंड के लिए रखने चाहिए। कभी भी कैसे भी कंडीशन आती है तो $20 को, ठीक है, वो आप उसको यूज कर सको। मतलब एक एग्जांपल बता रहा हूं, आप अपने हिसाब से डिसाइड कर लेना। तो ये छोटा सा वीडियो था, ज्यादा लंबा वीडियो मैं करना नहीं चाहता था इसको, because बहुत सारे वीडियो आप ऑलरेडी देख रहे हो और उसके अंदर ये चीज उन वीडियो के साथ साथ ये चीज जरूर ध्यान रखना, मार्केट किस भी दिशा में जाए लेकिन अपना 20% जो फायदे का जो 20% है वो आपको साइड में निकालना चाहिए। Because अगर आपने इस बुल रन में जो MINI BULLRUN के अंदर आपने $100 कमा लिए और वो आपने अगर उसको प्रॉफिट बुक नहीं किया, $100 में से 20% बुक नहीं किया, $20 बुक नहीं किया, तो कहीं ना कहीं अगर फिर दोबारा से नीचे जाता है तो वो $100 बिल्कुल जीरो हो जाएंगे। यहाँ से कम से कम $20 तो बचा लोगे, 20%। तो कम से कम इस चीज को आपको सोचना चाहिए। बाकी ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, आप अपनी रिसर्च कर लेना और उसी हिसाब से अपनी ट्रेड करना, because trading जो होती है काफी रिस्की होती है दोस्तों, और रिस्क को मैनेज करना भी आना चाहिए। कहीं ना कहीं अगर आपने रिस्क को मैनेज नहीं किया, जो आपने जो इस छोटे से MINI BULLRUN में कमाया है तो वो दोबारा से वापस मार्केट में जाके माइनस में चला जा सकता है। तो ठीक है ना, तो ये चीज ध्यान रखना। ये छोटा सा वीडियो था दोस्तों आपकी जो ट्रेडिंग से रिलेटेड और बीटीसी से related. Thank you very much दोस्तों, have a good one, take care, bye bye.